हेलो स्टूडेंट्स, मैं CA Manoj Gupta Mittal commerce classes से। Mittal Commerce Classes जो कि जाना जाता है पूरे North India में हाईएस्ट सिलेक्शन के लिए, हर बार यहाँ से हाईएस्ट सिलेक्शन हो रहे हैं। चलिए आज हम बात करेंगे CA Intermediate का paper number eight FM and eco. इस पेपर का हम past exam analysis, ABC analysis और Sure Success Strategy पे बात करने वाले हैं। पहले जो सात पेपर है उनका वीडियो आ चुका है और अमेंडमेंट वीडियो, मैराथन वीडियो और पास्ट एग्जाम के पेपर, एमटीपी का वीडियो, आरटीपी का वीडियो, ऐसे बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पे आने वाले हैं। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन दबा के रखें। चलिए हम चलते हैं। सबसे पहले हम पास्ट एग्जाम एनालिसिस करने जा रहे हैं। पास्ट एग्जाम एनालिसिस क्या होता है? पास्ट एग्जाम एनालिसिस जिसमें कि पिछले सालों में जो एग्जाम्स हुए हैं उनके जो पेपर्स आए हैं तो कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका एनालिसिस होता है पास्ट एग्जाम एनालिसिस। तो सबसे पहले हम पास्ट एग्जाम एनालिसिस करेंगे, उसके बाद में हम एबीसी एनालिसिस करेंगे और Sure Success Strategy बात करेंगे। तो आइए चलते हैं हम पास्ट एग्जाम एनालिसिस के लिए। देखते हैं ये पास्ट एग्जाम एनालिसिस देखिए मई 2022 के स्टूडेंट्स के लिए financial management and economics for finance. तो ये यहाँ पर सब्जेक्ट है, इसमें देख रहे हैं chapter number one. Chapter number one जो है पिछले हम छः अटेम्प्ट का एनालिसिस करने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर वन है यहाँ पर पाँच, छः में से पांच बार पूछा गया इसमें से और तीन नंबर का एवरेज पूछा जा रहा है। चैप्टर नंबर टू है उसमें से सेवन मार्क्स का एवरेज है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है। चैप्टर नंबर थ्री है इसमें से भी हर बार क्वेश्चन आ रहा है और सेवन मार्क्स का एवरेज है इसका। चैप्टर नंबर फोर है इसका नाइन मार्क्स का एवरेज है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है। चैप्टर नंबर फाइव का unit one capital structure decision, इसमें पांच नंबर का एवरेज है और छह में से तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है। इसके बाद यूनिट टू है कैपिटल स्ट्रक्चर थियरीज, इसमें दो नंबर का एवरेज है और दो ही बार क्वेश्चन पूछा गया इसमें से। इसके बाद चलते हैं हम chapter number six financing decision leverages. तो लीवरेजेस का दस नंबर का क्वेश्चन हर बार आ रहा है, एवरेज दस नंबर है। इसके बाद इन्वेस्टमेंट डिसीजन, देखिए इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ग्यारह नंबर का एवरेज आ रहा है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है। इसके बाद risk analysis and capital budgeting है, फाइव मार्क्स का एवरेज है और छह में से पांच बार पूछा गया है। और डिविडेंड डिसीजन है, पांच नंबर का क्वेश्चन हर बार आ रहा है। इसके बाद में है management of working capital. Management of working capital में यूनिट नंबर वन है, इसका फोर मार्क्स का क्वेश्चन, फोर एवरेज है, फोर मार्क्स का एवरेज है और छह में से तीन बार पूछा गया है। इसके बाद में ट्रेजरी एंड कैश मैनेजमेंट है, तो ये छह नंबर में छः छः में से तीन बार पूछा गया है और तीन नंबर का एवरेज है। इसके बाद यूनिट थ्री है मैनेजमेंट ऑफ इन्वेंट्री, इसमें से क्वेश्चन नहीं आ रहा है, जीरो मार्क्स का एवरेज है। इसके बाद है मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स, इसमें एक नंबर का एवरेज है और अभी तक दो बार पूछा गया है। इसके बाद में मैनेजमेंट ऑफ पेएबल्स मतलब क्रेडिटर्स का मैनेजमेंट, इसमें से क्वेश्चन नहीं आया है। और फाइनेंसिंग ऑफ वर्किंग कैपिटल, इसका जीरो नंबर का एवरेज है, इसमें से भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है। टोटल ये है सेवेंटी, सेवेंटी फोर, सेवेंटी टू, ये जो वेरिएशन आता है, दो नंबर का कोई क्वेश्चन ऑप्शनल में एक्स्ट्रा आ जाता है तो मार्क्स ज़्यादा हो जाते हैं, अदरवाइज सेवेंटी टू मार्क्स के आसपास का पेपर आ रहा है। चलिए अब हम चलते हैं इकोनॉमिक्स जो है उसका चैप्टर नंबर वन है, उसका यूनिट वन है नेशनल इनकम अकाउंटिंग। इसमें देखें आप छः नंबर का एवरेज है, हर बार क्वेश्चन आ रहा है। और दूसरा है यूनिट नंबर सेकंड है, उसमें पाँच नंबर का एवरेज है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है। इसके बाद चलते हैं हम चैप्टर नंबर टू, उसका यूनिट नंबर वन है, उसका एक नंबर का एवरेज है, छः में से तीन बार पूछा गया। Unit number two market failure है, इसमें चार नंबर का एवरेज है, हर बार क्वेश्चन आ रहा है। यूनिट नंबर थ्री, इसमें दो नंबर का एवरेज है और छः में से चार बार क्वेश्चन पूछा गया। इसके बाद unit number four fiscal policy, पाँच नंबर का एवरेज है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है। इसके बाद चलते हैं हम chapter number three money market, इसमें देखिए यूनिट वन है, इसमें चार नंबर का एवरेज है और पांच बार पूछा गया छः में से। यूनिट नंबर टू है कंसेप्ट ऑफ मनी सप्लाई, तो ये यहाँ पर पांच नंबर का एवरेज है, हर बार क्वेश्चन आ रहा है। Monetary policy, unit number three monetary policy, four marks का एवरेज है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है। इसके बाद में international trade, chapter number four international trade है, इंटरनेशनल ट्रेड का यूनिट वन है थियरीज ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड, ये आपका चार बार पूछा गया छह में से और तीन नंबर का एवरेज है। इसके बाद unit number two instruments of trade policy, ये तीन नंबर का एवरेज है और हर बार इसमें से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसके बाद ट्रेड नेगोशिएशंस दो नंबर का एवरेज है और छह में से चार बार पूछा गया है। इसके बाद में exchange rate and its economic effects, तो ये आपका पांच नंबर का एवरेज है और हर बार इसमें से क्वेश्चन आ रहा है। इसके बाद हम चलते हैं इंटरनेशनल कैपिटल मूवमेंट्स, इसमें से छह में से पांच बार पूछा गया और तीन नंबर का एवरेज है। इस तरीके से 52 मार्क्स के क्वेश्चन इसमें से आ रहे हैं। टोटल 124 मार्क्स है, एवरेज 124 मार्क्स का पूछा जा रहा है और 124 में से आपको 100 मार्क्स का पेपर अटेंड करना होता है। तो इस तरीके से हमने देखा ये पास्ट एग्जाम एनालिसिस। ये जो फाइल है, जो पास्ट एग्जाम एनालिसिस की पीडीएफ फाइल आपको हमारे Telegram चैनल से मिलेगी, Mittal Commerce Classes के नाम से हमारे Telegram चैनल है और आप चाहें तो नाम से सर्च कर लें, नहीं तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक अवेलेबल है, हमारे Telegram चैनल का लिंक अवेलेबल है, वहां जाके आप ये फाइल्स ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं एबीसी एनालिसिस की तरफ। एबीसी एनालिसिस पे चलते हैं, हम एक बार समझते हैं एबीसी एनालिसिस क्या होता है। देखिए एबीसी एनालिसिस क्या होता है। एबीसी एनालिसिस में हम क्या करते हैं, पूरे सिलेबस को ए बी सी तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक कैटेगरी में वो चैप्टर्स आते हैं जो आसान होते हैं, स्कोरिंग होते हैं। बी कैटेगरी में वो चैप्टर्स आते हैं जो एवरेज होते हैं, उनका वेटेज भी एवरेज होता है। और सी कैटेगरी में जो चैप्टर बहुत ही टफ होते हैं या फिर बहुत ही कम उनका वेटेज ऑफ मार्क्स होता है, इस तरीके के चैप्टर्स हम सी कैटेगरी में रखते हैं। कुल मिलाकर तीन कैटेगरी में बांटने से फायदा ये होता है कि सब हम कैटेगरी वाइज पढ़ेंगे तो सबसे पहले एक कैटेगरी को स्ट्रॉन्ग करें, इतना स्ट्रॉन्ग करें कि उसमें फुल में से फुल मार्क्स आए, एक नंबर कोई नहीं काट पाए। फिर हम जाएं बी कैटेगरी पे, फिर बी कैटेगरी को इतना स्ट्रॉन्ग करें कि उसमें पूरे में से पूरे मार्क्स आए, उसके बाद हम जाएं सी कैटेगरी पे। यदि हम कैटेगराइजेशन करके पढ़ते हैं और इस तरीके से पढ़ते हैं तो उसका फ़ायदा मिलता है हमको। उसका फ़ायदा ये मिलता है हमको कि हम पार्ट्स में कोर्स को करते हैं और जितना कोर्स करते हैं वो परफेक्ट करते हैं। तो जैसे दो तरीके के स्टूडेंट होते हैं, एक तो वो होते हैं जो सौ नंबर की पूरी तैयारी करते हैं लेकिन उनके पच्चीस तीस नंबर आते हैं, और दूसरे वो स्टूडेंट होते हैं चाहे वो तैयारी अस्सी नंबर की करते हैं लेकिन उनके सत्तर पचहत्तर नंबर ले आते हैं। तो हमें सेकंड कैटेगरी का स्टूडेंट बनना है कि हम जितना पढ़े उसमें पूरे नंबर लेके आए, तो वो तभी पॉसिबल है जबकि कोर्स को कैटेगराइज किया हुआ हो और easy easy chapters, scoring chapters को पहले पढ़ा जाए, फिर एवरेज को पढ़ा जाए, फिर टफ को पढ़ा जाए, इस तरीके से इजी टू टफ अप्रोच से चला जाए तो हमारा सक्सेस होना बिल्कुल श्योर हो जाता है। तो ए कैटेगरी पहले तैयार करेंगे, फिर बी करेंगे, फिर सी करेंगे, इस तरीके से चलेंगे। और ए कैटेगरी तैयार नहीं, मतलब ऐसी तैयार करेंगे कि कोई आपका एक नंबर भी नहीं काट पाए, तो आपका सक्सेस होना श्योर है, उसको कोई नहीं रोक सकता। देखते हैं हम ए कैटेगरी में कौन कौन से चैप्टर्स फॉलो कर रहे हैं। चलिए तो यहाँ पे देखते हैं हम ए कैटेगरी है फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। सबसे पहले देखते हैं चैप्टर नंबर सिक्स है फाइनेंसिंग डिसीजन, तो लीवरेज है, दस नंबर का क्वेश्चन हर बार आ रहा है। इसके बाद चैप्टर, और आसान चैप्टर भी है। इसके बाद देखिए चैप्टर नंबर थ्री है रेशो एनालिसिस, बहुत ही आसान चैप्टर है, सात नंबर का है, एवरेज है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है। Cost of capital is also very easy question, very very easy chapter, और नाइन मार्क्स का आ रहा है, हर बार आ रहा है। तो देखिए कितना वेटेज ऑफ मार्क्स है और कितने इजी चैप्टर है। Dividend decision is damn easy chapter, five marks का हर बार आ रहा है। इसके बाद हम चलते हैं chapter number ten, management of working capital, introduction to working capital management is very simple chapter, four marks का, ठीक है, थ्री टाइम्स पूछा गया है, लेकिन बहुत ही आसान है। फाइनेंशियल डिसीजन और कैपिटल स्ट्रक्चर है, तो कैपिटल स्ट्रक्चर डिसीजन फाइव मार्क्स का है, तीन बार पूछा गया लेकिन बहुत आसान है। तो ये बिल्कुल ईजी जो चैप्टर्स है वो हमने उठाए हैं यहाँ पर। इसके बाद हम चलते हैं chapter number three, chapter number three money market है, उसका यूनिट वन टू और थ्री, ये तीन यूनिट है, फोर मार्क्स, फाइव मार्क्स और फोर मार्क्स की इस तरीके से आ रही है। आसान है, बिल्कुल आसान पोर्शन है। डिटर्मिनेशन ऑफ नेशनल इनकम बिल्कुल ईजी है दोनों यूनिट्स। तो ये यहाँ पर हमने टोटल लगाया, एक कैटेगरी का टोटल सिक्सटी फोर मार्क्स का जा रहा है। सिक्सटी फोर मार्क्स एक कैटेगरी से है, तो सिक्सटी फोर मार्क्स की हम प्रिपरेशन करते हैं और बढ़िया ज़बरदस्त प्रिपरेशन करते हैं तो आराम से हम फिफ्टी फाइव से सिक्सटी मार्क्स ला सकते हैं, जो कि हमारे पास होने के लिए, सक्सेस होने के लिए सफिशिएंट है। अब हम चलेंगे इसके बाद में कैटेगरी बी। कैटेगरी बी में देखिए हम यहाँ पर चैप्टर नंबर फाइव है, फाइनेंशियल डिसीजन और कैपिटल स्ट्रक्चर का unit two capital structure theory है, दो नंबर का है, दो ही बार पूछा गया है। फिर इन्वेस्टमेंट डिसीजन है, इलेवन मार्क्स है, लेकिन ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा होता है, टफ होता है, इसलिए इसको यहाँ डाला गया। ग्यारह नंबर का, ग्यारह नंबर का एवरेज है। Risk analysis and capital budgeting, तो ये फाइव मार्क्स का है। इसके बाद हम चलते हैं इकोनॉमिक्स में, इंटरनेशनल ट्रेड है, उसका जो पांच यूनिट है वो सब यहाँ पे ले ली गई है, और three marks, three marks, two marks, five marks और थ्री मार्क्स ये इसका एवरेज है। तो टोटल मिलाकर कैटेगरी बी में थर्टी फोर मार्क्स का हो रहा है। अब आप देखते हैं कैटेगरी ए और कैटेगरी बी मिलाकर, यहाँ पर कैटेगरी ए हम देखेंगे, कैटेगरी ए का टोटल सिक्सटी फोर मार्क्स था और ये हो गया थर्टी फोर, तो sixty four, thirty four, ninety eight marks की प्रिपरेशन हो जाएगी हमारी यदि हम ए और बी कैटेगरी, ए और बी कैटेगरी कर लेते हैं तो ठीक है। तो ये जब पक्का हो जाएगा तब फिर हम सी कैटेगरी पे जाएं, उससे पहले बिल्कुल ना जाएं सी कैटेगरी पे। अब हम चलते हैं सी कैटेगरी। यहाँ पर देखिए chapter number one, chapter number one scope and objective of financial management तीन नंबर का है। इसके बाद टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग सेवन मार्क्स का है। इसके बाद मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल का unit two, treasury and cash management unit two, three, four और फाइव।
और सिक्स, ये बिल्कुल देखिए जीरो मार्क्स, एक नंबर, जीरो जीरो थ्री, इस तरीके का बहुत ही कम वेट दिया हुआ है। तो ये हमने देखा, ये बी कैटेगरी में, इसमें सी कैटेगरी में गए हैं। और लास्ट में हम चलते हैं इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स का जो चैप्टर टू है पब्लिक फाइनेंस, इसको हमने डाला है सी कैटेगरी में, ठीक है। बहुत बड़ा चैप्टर है और थोड़ा सा मतलब टफ भी है। तो इस तरीके से हमने देखा यहाँ पर एक नंबर, चार नंबर, दो नंबर और पाँच नंबर का ये एवरेज वेटेज रहा है। टोटल 26 मार्क्स है कैटेगरी सी में। तो ए बी सी का टोटल कर रहे हैं, 124 मार्क्स का पेपर है। तो ये ए बी सी एनालिसिस था। तो अब हम समझ गए हैं कि हमें पहले ए कैटेगरी को पक्का करेंगे, फिर बी को करेंगे, फिर सी को करेंगे। इस तरीके से हमें पढ़ाई करनी है, ठीक है। और इस तरीके से आप चलेंगे तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। मेरी बेस्ट विशेज है उन स्टूडेंट्स के लिए जो इंटरमीडिएट का एग्जाम अपियर करने जा रहे हैं। Okay, all the best.